नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि मैंने टेक महिंद्रा एंड का कॉल ऑप्शन बाय कर रखा था एंड रिलायंस का पुट ऑप्शन बाय कर रखा था। सो, दोनों स्टॉक्स ने हमें बहुत अच्छा फायदा दिया आज के trading सेशन के अंदर and we book some good profits. So कल की बात करें तो कल कौन से स्टॉक्स अच्छे रह सकते हैं एंड एक मैंने वीडियो अपलोड करी है जस्ट नाउ, मतलब एक घंटा हो जाएगा जब आप लोग ये वीडियो देख रहे होंगे। सो, उस वीडियो को भी जाके चेक करिएगा। कल 31st ऑफ दिसंबर है 2020 का last year and wish you all a very happy new year guys. And उसी के लिए मैंने एक स्टॉक आप लोगों के लिए सिलेक्ट करा जो आप कल के दिन बाय कर सकते हैं, लास्ट your last 2020 year का स्टॉक, एंड उसको बाय करके आप 2021 ईयर पे आराम से 30% तक का भी रिटर्न अर्न कर सकते हैं। So that's gonna be your last stock and मैं कोशिश करूंगा कि आप लोग उसे ही बाय करें एंड वो आप लोगों को बहुत अच्छे रिटर्न्स देगा। ओके, सो बात करते हैं कल कौन से स्टॉक्स ऊपर जा सकते हैं। एंड डेफिनेटली ये जो स्टॉक्स मैंने आपको बता रहा हूँ आज की वीडियो पे, ये मैंने Telegram पे भी अपलोड कर दिया था एंड इनमें से कुछ स्टॉक्स मेरे पास ऑलरेडी हैं। फॉर एग्जांपल बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज में मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है because right now I am going with options because fifth of January को दिस ईयर, अभी एक दिन बचा है तो मैं यही कहूँगा 2020 को फिफ्थ ऑफ जनवरी को मैंने डिसाइड करा था I will not do intraday and मैंने पूरे साल इंट्राडे नहीं करा, या मैंने 15 से 20 दिन करा होगा तो करा होगा, उसके ज़्यादा मैंने नहीं करा। एंड फ्यूचर्स को पूरा इग्नोर करा, पूरे साल फ्यूचर्स को इग्नोर करा एंड ऑप्शंस पे कुछ वर्क करा। बट अब मैं ट्राई कर रहा हूं कि कैश एंड ऑप्शंस पे थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करूं because option is nothing, options पे कुछ ज़्यादा मैं सीखने की ज़रूरत नहीं, option is very very easy. अगर आपको चार्ट्स देखना आता है तो आप ऑप्शंस को आराम से कर सकते हो, बस you have to know which strike price I have to choose and उसके बाद आप कोई भी ट्रेड लेकर ऑप्शंस पे पैसा अर्न कर सकते हो। सो, आज मैंने इस पर्टिकुलर स्टॉक पे अपनी बाय पोजीशन बना रखी है, कैश में बना रखी है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर गया, यहां पर रेजिस्टेंस मिला, नीचे आया, डबल बॉटम बनाया and it gave a breakout from this level and first time ये रीटेस्ट कर रहा है। फर्स्ट टाइम रीटेस्ट करने के बाद इसने एक अच्छा बाउंस दिया एंड ऊपर की तरफ ट्रेड कर रहा है। आप देख सकते हैं कि ये जो पूरी अपमूव है उसका 50% ही फॉल आया है according to Fibonacci retracement and उसके बाद ऊपर जा रहा है। It can break its previous high and it can go much higher. So ये पर्टिकुलर स्टॉक आप डेफिनेटली बाय करके चल सकते हैं for a short term, for this, for next month on January series, और ये डेफिनेटली आपको अच्छा रिटर्न भी दे सकता है, ठीक है। Our next stock is UltraTech cement, let me show you. ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक भी मैंने आज बाय करा है, देखिएगा Just wait a second, yes, एक अच्छी रेंज से इसने ब्रेकआउट दिया है। फर्स्ट टाइम यहां पर आया, यहां रेजिस्टेंस मिला and it fall down. Fall down करने के बाद इसने यहां से ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद जो इसके लिए पहले रेजिस्टेंस का काम करता था वो right now it's coming as a support. Second time ऊपर गया, ये इसके लिए रेजिस्टेंस आया, फिर ये नीचे आया, ये इसके लिए सपोर्ट आया and this is a resistance. Eventually it break, break that resistance and move up. So ये भी मुझे अच्छा प्रॉफिट दे रहा है एंड ये पर्टिकुलर स्टॉक पे I am still holding and मेरे जो टारगेट्स हैं वो भी अच्छे खासे टारगेट्स होंगे, ऑलमोस्ट सिक्स थाउजेंड तक के लिए मैं सोच रहा हूँ। सो मैं इसे शॉर्ट टर्म मतलब छः महीने तक के लिए बाय कर रहा हूँ। सो, ये पर्टिकुलर स्टॉक आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। हो क्या सकता है कल एक स्ट्रॉन्ग कैंडल इसने आज बनाई है तो कल हॉल्ट कर जाए, वॉच लिस्ट के अंदर डेफिनेटली ऐड करिएगा, ये परसों के दिन भी अच्छा ब्रेकआउट दे सकता है, ठीक है। एक पर्टिकुलर स्टॉक मैंने परसों आप लोगों को सजेस्ट करा था, मैं आपको नाम बताता हूं, which is गति। आज इस पे मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉ-, अच्छा प्रॉफिट हुआ and let me show you. देखिए ये देख सकते हैं आप, ये आपको ये प-, प्रीवियस वीडियो में बताया था, अ, मेरे पास ऑलरेडी लिस्ट है, ठीक है। सो मैंने आपको ये सेकंड लास्ट वीडियो में बताया था। आप यहाँ देख सकते हैं एक फ्लैग एंड पोल का ये ब्रेकआउट आया था। मैंने आपको कहा था एक ब्रेकआउट आने के बाद एक शॉर्ट छोटी सी कैंडल बन सकती है, इसके ऊपर निकलेगा, you have to buy and I have already buy this particular position. And आज इसने आठ से दस परसेंट की अपमूव दिखाई है। यस गाइस, आठ से दस परसेंट की अपमूव दिखाई है एंड इस पे मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया फायदा हुआ है and I am still holding. मैंने थोड़ी क्वांटिटीज एग्जिट कर दी हैं but I am still holding, ठीक है। सो मैंने आपको कहा था कि पेशेंसली वेट करिएगा, वॉच लिस्ट में ऐड करिएगा। If you buy what I am saying, मतलब अगर जो मैं आप लोगों को दिखाता हूं, जो मैं आप लोगों को समझाता हूं, आप उसके बेसिस में एक्शन लेते हो, सो डेफिनेटली आप लोग कुछ भी कुछ प्रॉफिट अर्न कर सकते हो, ठीक है। सो राइट नाउ ये स्टॉक हमें अच्छा प्रॉफिट दे रहा था। बाय अभी भी करना चाहो तो आप बाय कर सकते हो नाइन्टी एट रुपीज के ऊपर, बट ये आज के लिए हमारा स्टॉक पिक नहीं है। दो हम लोगों ने आपको ऑलरेडी बता दी, which is Balkrishna Industries, UltraTech Cement, and next stock is Godrej Consumer. It's Godrej Consumer and इस पर्टिकुलर स्टॉक पे, sorry it's Godrej, yes it's Godrej Consumer and इस पर्टिकुलर स्टॉक पे भी हम लोग एक बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं because it's giving a breakout of an head and shoulder pattern, ठीक है। मैं वीकली चार्ट ओपन करता हूं and it giving a breakout of head and shoulder pattern. अगर ये सेवन फिफ्टी के ऊपर कल सस्टेन करता है, you have to go for a buy and if you want you can go for a buy. आपको बहुत बढ़िया टारगेट्स इस पे भी मिल सकते हैं अगर ये सेवन फिफ्टी के ऊपर पंद्रह मिनट की दो कैंडल भी क्लोज कर जाती है, ठीक है। So do buy this particular stock. Our next stock is Mphasis.
ये स्टॉक भी मैंने आप लोगों को मल्टीपल टाइम्स रिकमेंड करा है, मल्टीपल टाइम्स, एंड मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिएगा हर ब्रेकआउट हर चीज़ पे आप लोगों को रिकमेंड करा गया था। अभी भी क्या हो रहा है, एक शार्प अप मूव आई, शार्प अप मूव आने के बाद इसने कम से कम 3 दिन इनसाइड कैंडल बनाई है एंड इवेंचुअली का इसने ब्रेकआउट दिया है, आज के दिन ब्रेकआउट दिया, तो yes definitely we can buy this particular stock and ये हम लोगों को अच्छा प्रॉफिट कल दे सकती है। So do manage to buy this particular stock. A last stock is NMDC. NMDC के अंदर अगर आप चेक करेंगे तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस था, ठीक है, इस रेजिस्टेंस यहाँ पर भी था, उसको ब्रेक करा, फर्स्ट टाइम रीटेस्ट करा एंड दोबारा ऊपर जा रहा है। ये इसका प्रीवियस रेजिस्टेंस है, ये जैसे ही इसको ब्रेक करेगा हमें अच्छे टारगेट्स इस पे भी देखने को मिल सकते हैं। हम लोग बाय कर सकते हैं इसको 117 के ऊपर, हमें इस पे अच्छे टारगेट्स देखने को भी मिल सकते हैं, ठीक है। सो निफ्टी बैंक निफ्टी की बाय करें, so I have already told you tomorrow not to go for a buy, not to go for a buy. कोई भी गैप अप दिखे you have to short, you have to short. Multiple times I have told you कि you have to go for a short अगर आप लोगों को निफ्टी बैंक निफ्टी गैप अप दिखता है। और मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं बाय कर रहा था, मुझे पता था कि गैप अप आने वाला है, but I didn't buy because मेरा जो अचीवमेंट था, जो मेरा टारगेट होता है, जो कि दिन का होता है, वो अचीव हो चुका था एंड मैं फर्दर ट्रेड नहीं करता उसके बाद। सो मैं 15 मिनट का टाइम फ्रेम आपको दिखाता हूँ एंड 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आप देखिएगा, देखिएगा ये यहाँ पर हम लोगों को एक गैप अप ओपनिंग दिखी, ये स्ट्रॉन्ग कैंडल पे, एंड उसके बाद एक fall and fall and fall and fall. Our target achieved because यहाँ से इसने एक ब्रेकआउट दिया था गैप अप के साथ। नेक्स्ट टाइम जब फॉल आया था प्रीवियस डे, वहीं पर ही सपोर्ट लेके ऊपर गया था, तो यही इसके लिए सपोर्ट होना चाहिए था। अगर ये ब्रेक होता तो हमारा जो ये गैप है ये गैप फिल होता। Let me show you the gap, ठीक है, ये हमारा गैप फिल होता, बट यही हमारा टारगेट था एंड प्रॉबेबली पूरा टारगेट अचीव हुआ। इस पर भी हम लोगों ने अच्छा अर्न करा। उसके बाद इस पर एक शार्प मूवमेंट आ गई, इस पे, इस पूरी मूवमेंट पे मैंने कोई ट्रेड नहीं करा। अब right now I am thinking कि ये एक पैटर्न बना सकता है which is a head and shoulder pattern, which is a bearish head and shoulder pattern, and ये हम लोगों को अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। एग्जैक्ट इसी लेवल से अपने लेफ्ट शोल्डर से अगर ये नीचे आता है, इस लेवल को ब्रेक करता है, तो डेफिनेटली अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। सो व्हाट यू कैन डू, अगर ये इस लेवल को ब्रेक करता है, जस्ट वेट अ सेकेंड, या अगर ये twenty one, thirty one thousand two hundred को ब्रेक करता है, so you have to go for a short. And आज के लाइव trading सेशन के अंदर भी मैंने ये बताया था 31,200 के नीचे हमें शॉर्ट करना है एंड 200 पॉइंट्स तक का मूवमेंट हमें मिल गया था। इसके नीचे शॉर्ट करिएगा, a target is first 31,030 and a second target is the 30,930।
ठीक है। सो ऑलमोस्ट 300 तक के भी पॉइंट्स हमें मिल सकते हैं बैंक निफ्टी के अंदर। There is a no buy, कोई भी बाय नहीं है बैंक निफ्टी के अंदर, शॉर्ट है, बट स्टॉक स्पेसिफिक आप लोग जनरली रह सकते हैं, ठीक है। स्टॉक स्पेसिफिक आप लोग बाइंग में रह सकते हैं। निफ्टी बैंक निफ्टी को आप उसके अकॉर्डिंग शॉर्ट करके चल सकते हैं, ठीक है। निफ्टी दिखा देते हैं, निफ्टी ने अभी तक अपने 14,000 एक साइकोलॉजिकल लेवल को टेस्ट नहीं करा, तो डेफिनेटली अगर कल एक गैप अप आता है उसको टेस्ट करता है, definitely you have to go for a short. मैं निफ्टी पे अभी कोई सलाह नहीं दे रहा, सॉरी, निफ्टी पे there is no buying no selling. Nifty जब 13,880 के नीचे क्लोज करेगी 15 मिनट तो ही मैं शॉर्ट करूंगा, वरना मैं शॉर्ट इनिशिएट नहीं करूंगा। ये ब्लैक लाइन के नीचे जब तक क्लोज नहीं करेगी I will not short Nifty, neither I will buy Nifty, ठीक है। सो हमें निफ्टी बाय नहीं करना, कोई भी अप मूव आए हमें निफ्टी शॉर्ट नहीं करना जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होता, but bank Nifty we can short, okay. So ये सारी एनालिसिस थी guys, and do check that particular video, video यहाँ पर आपको शो कर रही होगी। And thank you so much for that registration, आप लोग जो सपोर्ट दे रहे हैं हमारे प्रोग्राम को, 3 मंथ्स के mentorship program को जो हम लोग आप लोगों को कोर्स पढ़ा रहे हैं definitely. And our last session ended of December batch, आज हमारी लास्ट क्लास थी दिसंबर बैच की एंड वॉच क्लास एंड हुई है, but definitely we have a Telegram channel, we are supporting and हम वहां पर और अच्छे से मेहनत करेंगे। सो, कोई बात नहीं guys, do support us there and हमारे भी फॉलोअर्स अच्छे से बढ़वाइए, subscribers. I am waiting for 1 lakh subscribers, so please do follow this particular channel, share this particular video and give a thumbs up. Bye bye guys.